एक शब्द होता है अर्थशास्त्र और एक शब्द होता है अर्थवेवस्था अर्थशास्त्र और अर्थवेवस्था का एक लाइन में अंतर समझे तो यह हैं कि अर्थशास्त्र वो एक विशे का जो कि धन से सम्मधित विशे है उसके जो सिध्धान्त है जो नियम है उसका अध्यान होता है जबकि अर्थ विवस्था उन्हीं अर्थ शास्त्र की नियमों का अनुपालन करते हुए जब हम उसको implement करते हैं उसको हम कहलें कि मूर्थ रूप में लेकर आते हैं तो जो हमें पूरी विवस्था दिखाई पड़ती हैं उसको अर्थ विवस्था बोलते हैं इसका मतलब यह हुआ कि अर्थ शास्त्र सैध्धान्तिक पक्ष होता है जबकि अर्थ विवस्था व्यावहारिक पक्ष होता है अर्थ शास्त्र नियमों और से धान्तों का अध्यान होता है जबकि अर अर्थविवस्था का अधियन अर्थशास्त्र होता है अर्थविवस्था जो है किसी ना किसी शेत्र के साथ लगी रहती है उसका जो एकॉनमी है वो किसी ना किसी एरिया किसी प्रदेश राज देश के साथ लगा होता है या पूरे विश्व के साथ लगा होता है जबकि ट्रैक अर्थशास की द्वारा बनाया जाता है तो बेसिक साइस का मतलब यह है